दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए अच्छा में चु तो 100 तो नहीं कह सकते हैं लेकि 99% possibility है कि आप इस बिजनस में सक्सेस हो सकते हैं तो दोस्तो यह बिजनस बहुत ही सिंपल है आगे हम आपको इस बिजनस के बारे में पूरी डीटेल से बताएंगे दोस्तो आज हम बात करेंगे aluminum foil container बिजनस के बारे में दोस्तो आज कल हर चीज home delivery में आने लगी है इवन फूड भी आजकल हम जादा से जादा home delivery करते हैं इसके अलावा अगर हम सफर पर जा रहे हैं तो वहां पर भी हम फूड साथ में लेके जाते हैं तो जिस container में यह food आता है उसे कहते हैं aluminum foil container दोस्तो इसकी खासेत यह होती है कि इसमें food जो है वो गरम का गरम रहता है ताजा रहता है और सबसे अच्छी बात यह है कि यह जो container होता है यह recyclable होता है तो इससे pollution का भी कोई खत्रा नहीं होता है तो आईए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस business को करने के लिए कौन सी machinery के आवशक्ता होगी इसमें कितनी costing लगेगी इसमें कितने raw material लगेगा इसमें कौन से license लगेंगे आज हम इसी बारे में discussion करेंगे तो दोस्तो बने रहे वीडियो में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और दोस्तो इस वीडियो को like जबर कीजेगा आईए दोस्तो देखते हैं इस business के बारे में झाल दोस्तो अगर बात की जाए इस business को start करने के लिए area की तो आपको industrial area में ये business को start करना होगा लगबग लगबग आप इस business को करने के लिए 1500 square feet से तो 2000 square feet के area में आप ये business को start कर सकते हैं उस area में आपको electricity भी commercial लेने होगी और वहाँ पर पाने की वेवस्ता भी अच्छी खासी होनी चाहिए तो आए दोस्तो अब हम देखते हैं कि इस business को करने के लिए हमें कौन से machines के आपशकता होगी और कौन से वाले raw material के आपशकता होगी दोस्तो इस business को करने के लिए दो type की machines आती हैं एक होती है semi-automatic एक होती है fully-automatic आप अपके budget के हिसाब से ये machines को खरीद सकते हैं अगर आप semi-automatic machine खरीदना चाहते हैं तो ये आपको लगबल लगबल हो जाएगी 15 लाग से तो 18 लाग के बीच में और अगर आप fully-automatic machine खरीदना चाहते हैं तो ये हो जाएगी आपको 20 लाग से तो 25 लाग के बीच में दोस्तों आप अपने budget के हिसाब से इन machines को खरीद सकते हैं अब रहा सवाल इस business को ये machines को कैसे चलाते हैं तो दोस्तों जो अब आप machine खरीदते हैं तो वहां की जो उस company के engineers होते हैं वह आगर के आपको personal level पर इसका training देते हैं कि ये machine किस तरह से चलाई जाती है और इस business को कि तरह से किया जाता है दोस्तों अगर बात की जाए इसके raw material की तो आपको indiamart.com पर 1500 रुपे से तो 200 रुपे की बीच में पर केजी के हिसाब से इसकी aluminum foil sheet खरीद दी होगी जो आप अपने budget के हिसाब से खरीद सकते हैं इसके अलावा आपको जरूरत होगी packing boxes की जिसमें आप जब आपका production complete हो जया तो जिन boxes में आप रख करके इसे भेज़ोगे उन boxes की भी आपको इसमें raw material में जरूरत होगी दोस्तों अगर बात की जाए इस business में लगने वाले manpower की तो आपको सबसे पहले तो दो skilled worker रखने होंगे इसके अलावा other जो काम होते हैं उसके इसाब से तीन unskilled worker भी अगर आपने रखे तो भी चलेगा इसके अलावा जब आपका product बोना बुनके ready हो जाता है तो आपको दो salesman भी रखने होंगे जो आपका product की marketing कर सके दोस्तों अगर बात की जाए इस business में लगने वाले license की तो सबसे पहले तो आपको उद्योग आधार का license लेना होगा इसके बाद आपको इसमें trade license भी लेना होगा इसके बाद आपको लगेगी जरुवत no pollution के license की अगर आप ये business को शेहर में कर रहे हैं, city के अंदर आता है तो आपको no pollution का license भी बहुत जादा इसमें important होगा इसके अलावा आपको लगेगा GST का number और जो भी आपके local level पर जो license लगते हैं वो भी आपको लेने होगे दोस्तो अगर बात की जाए इसमें loan की तो ये जो business है इसमें मुद्रा loan ले सकते हैं और भी government की कई scheme से जिसे जाकर के आप जो नेशनलाइज बैंक होते हैं वहाँ पर जाकर के आप चेक कर सकते हैं तो दोस्तो अब हम देखते हैं इस business में लगने वाली marketing के बारे में दोस्तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके targeted customer इस business में कौन हो सकते हैं जैसे कि होटेल से रेस्टोरेंट से सुपर बादार है शोरूम से होलसेल वाले जो लोग है वह भी आपके टारेड़ेड करस्मर हो सकते हैं इसके अलावा जैसे दोस्ते तीन परसन सेल्समें आपको रखने होंगे जो इन सारी जगों पर लाकर की विजिट करके आपके लिए और ला सकते हैं तो दोस्तों इसका लो अगर है इसमें बहुत स्था ब्रैंड की जर्रार जरूबरत नहीं है इसलिए आपको पैकेजिंग पर उतना ध्यान नहीं ंच शोन सकता है लेकिन आपको मैनल रकेक्षरिंग के साथ साथ इसके मार्केटिंग पर उतना ध्यान देना होका तो दोस्तों इती और बेसिक information इस business के बारे में हम इसी तरह के innovative ideas लाते रहते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जरूर जरूर लाइक कीजिए अगर आपने अगले वीडियो में तब तक के लिए बंदे मातर में